Hello everyone, welcome to e-student आज हम discuss करने वारे हैं about ATP synthesis last class में हमने ETC तक discuss करा था oxidative phosphorylation का first part और इस class से हम ATP synthesis discuss करेंगे ATP synthesis में सबसे पहला एक experiment छोटा साम पढ़ लेते हैं अगर हम एक कुछ cell से mitochondria को isolate करके उसका suspension बनाए और उसमें ADP और PI add कर दे तो बस इससे कोई ATP synthesis ज्यादा देखने को नहीं मिलती है लेकिन अगर हम ऐसा करें कि O2 consumption में हो रहा है क्योंकि electron flow हो रहा है electron flow होता है तो ही O2 consumption होता है तो फिर और एक reduction के help से हम देख सकते हैं कि electron flow हो रहा है कि नहीं जैसे कि succinate अगर ये प्रोसेस चला तो फिर ATP synthesis देखने को मिलती है ठीक है तो फिर मतलब कि reductant यादिन की succinate वगेरे के addition से electron flow बढ़ता है तो फिर ATP synthesis देखने को मिलती है तो फिर ATP synthesis अभी होता कैसे है एक enzyme होता है जिसका नाम है ATP synthase जो कि mitochondrial inner membrane में present रहता है उसके help से होती है ATP synthesis ओके ओर राइट तो अभी चलता है next page पे inhibitors क्या-क्या है? inhibitors के बारे में जारा पढ़ लेते हैं तो cyanide, carbon monoxide, antimicine A अगर ये हम लोग add करेंगे तो फिर बोथ O2 consumption और ATP synthesis block हो जाएगा क्यों? क्योंकि ये जो है inhibitors है ETC का अगर electron flow ही नहीं होगा तो फिर ATP synthesis हो ही नहीं सपाएगी और O2 consumption तो होगा ही नहीं ठीक है? अभी अगर uncouplers add कर दे हम तो जैसे कि DNP तो फिर O2 consumption होगा क्योंकि uncouplers जो है वो ETC को नहीं रोकता है लेकिन ATP synthesis रुख जाएगी क्योंकि uncouplers के वजए से सारे जो H plus है वो निकल जाएगे intermembran space में तो H plus का एग्रेडियन फर्म होता है तब ATP synthesis होती है तो H plus को cytosol में ये जो DNPs है ये निकाल लेंगे तो फिर H plus का concentration कम हो जाएगा और ATP synthesis नहीं होगी अभी अगर हम inhibitors डाल दें जो कि ATP synthesis का inhibitor है जाज़े कि oligomycin, vintry sedent तो ये क्या करते हैं ये O2 consumption को ब्लॉक करते हैं लेकिन फिर भी O2 consumption थोड़ा बहुत अगर हो भी लेकिन ATP consumption बिल्कुल ATP synthesis बिल्कुल भी नहीं होगी ठीक है O2 consumption might happen बट बहुत less होती है लेकिन ATP synthesis जो है वो पूरा का पूरा ब्लॉक हो जाएगा क्योंकि ये ATP synthesis का ही inhibitor है ठीक है तो फिर यहां से इन inhibitors से हम क्या देख सकते हैं हम ये पता चल रहा है कि ETC और ये ATP synthesis जो है वो एक दूसरे के उपर dependent होते है ठीक है अब ही आते हैं हम chemiosmotic model में chemiosmotic model इसमें हम proton transfer यानि कि electron flow को हम detect करते है proton transfer मतलग H plus का transfer उसके वज़े से electron flow होता है उसी को बोलता है chemiosmotic model उसी के उपर dependent होता है chemiosmotic model क्या बोला गया है कि ये electron flow होने के वज़े से एक electrical और एक chemical gradient form होता है ठीक है electrical मतलब PSI और chemical मतलब PH तो क्या होड़ा है जब ये electron flow होता है ये ETC में तब हमें पता है कि complex 1 से 4 proton intermembrane space पे आता है complex 3 से भी 4 proton जाता है और complex 4 से 2 protons move to the intermembrane space अभी तो फिर क्या हो रहा है कि intermembrane space पे जो H plus का concentration है वो बहुत हाई हो रहा है मतलब कि matrix में कम हो रहा है H plus का concentration तो फिर intermembrane space में PH कम हो जाएगा जबकि matrix में PH increase होगा तो फिर ये जो H plus concentration है ये H plus अभी अंदर आ जाता है और अंदर कैसे आता है यह ATP synthase के help से और यह ATP synthase यह 3H plus को अंदर अलाने के लिए ADP plus PI से ATP बनाता है, ठीक है? ओकी, तो फिर यहाँ से हमें क्या मिल रहा है, जानने को मिल रहा है कि matrix में, electric potential जो होता है, वो negative हो जाता है क्यों? क्योंकि सारे H plus जो है, वो बाहर move कर रहा है therefore, in intermembrane space पे क्या होता है? electric potential positive होता है ATP synthesis जो होता है, वो proton motive force के कारण होता है proton motive force का मतलब क्या है? यह H plus जब यह ATP synthase के अंदर आ रहा है, वो क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ पे concentration बहुत आई है तो जिस force से वो लोग अंदर आ रहे है, उसी को बोलते है हम proton motive force और इस proton motive force के वज़े से ATP synthesis होती है अभी chemical potential क्या होता है? कि alkaline pH हो जाती है, right? matrix में alkaline हो जाती है pH अभी जब घ्राफ के थूँ से लर्न करने की कोशिश करते है electron transfer ATP synthesis coupling in mitochondria अगर हम यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं otocondrium ATP synthesis और इस X axis में time को ले रहा है तो क्या देख सकते हैं हम? अगर हम ADP और PI आट करें तो फिर slightly increase होती है right? otoconumption ATP synthesis लेकिन अगर succinate आट करें तो देखिए कैसे fatac से increase हो रही है बहुत fast increase हो रही है ATP synthesis और otoconumption right? लेकिन अगर हम cyanide आट कर दें जो की complex 4 का innovator है तो फिर दोनों के दोनों रुख जा रहा है okay? फ़र और detail में देखते है यहाँ पर सबसे पहले हमने succinate आट कर रहा है succinate आट करने से उतना ज्यादा नहीं बढ़ रहा है लेकिन जैसे हमने ADP-PI आट कर दिया तो फिर देखिए fatac से बढ़ रहा है लेकिन ATP synthesis एकदम देखिए nil हो गया है अभी हम लोग DNP add कर रहा है यह हटा के हम लोग DNP add कर रहा है तो क्या हो गया? O2 consumption एकदम fatac से बढ़ गया लेकिन DNP uncoupler है इसलिए ATP synthesis देखिए nil ही है तो यहाँ पर मैंने chart बना के रखिए है one second चार्ट बना के रखिए कि O2 consumption ATP synthesis कैसे increase or decrease हो रहा है अगर ATP-PI दे तो फिर increase हो रहा है दोनों में succinate दे तो दोनों में increase हो रहा है cyanide दे तो दोनों में बंद हो जा रहा है winterisidin और या फिर oligomycin दे तो O2 consumption slightly increase हो रहा है ATP synthesis एकदम बंद हो जा रहा है और DNP अगर हम add करे तो O2 consumption high है बढ़ रहा है लेकिन ATP synthesis जो है वो ब्लॉक हो जाता है right okay अभी हम आते हैं ATP synthase पे जो enzyme ATP synthesis करवाता है okay ATP synthesis जो ATP synthase है वो उसका actual नाम है AFOF1 component of mitochondria यह जब ADP-PI से ATP बनाता है तब उसको हम बोलते है ATP synthase लेकिन जब यह ATP से ADP-PI बनाता है तो हम उसको बोलते है F type pump ठीक है यह कहां present होता है mitochondrial inner membrane में हो सकता है chloroplast thylakoid membrane में और bacterial plasma membrane में ठीक है यह multi sub unit होता है इसमें 2 component होते है एक होता है F0, F1, F0 जो होता है वो transmembrane होता है inter membrane space पे sorry inner mitochondrial membrane में और जो F1 होता है वो matrix में present होता है यह जो F0 component है इसमें 3 major sub units है A, B, C और C के 10 part है और F1 जो है उसके 5 major sub units है alpha, beta, gamma, delta, epsilon और यह alpha और beta individually 3 component होते है okay alright तो यहाँ पर मैंने diagram बनाके रखा यह देखे C के 10 component है यहाँ पर यहाँ पर A है यहाँ पर B है यह यह है आपका F0 component और अब यहाँ आते है F1 पे F0 के साथ F1 जो linked है F silent sub unit से linked होता है बीच में यह gamma जो होता है यह rotor होता है जो कि इसको rotate करने में help करेगा ठीक है gamma rotate करता है okay और इसी rotation के वज़े से ATP synthesis होती है उसके बाद यहाँ पर alpha sub unit है 3 जो की regulatory sub unit है और यहाँ पर beta sub unit है 3 जो की catalytic sub unit है यह catalytic sub unit को regulate करते हैं alpha sub unit और यह जो alpha और beta sub unit है उसके साथ B जुरा रहता है delta sub unit के help से और इसको बोलता है F1 component okay F1 component अभी यहाँ पर कैसे electron गुषता है यह है inter membrane space और यह है matrix ठीक है क्या होता है यहाँ पर मैंने उल्टा करके ज़रा ड्राव करा है यह inter membrane space और यह matrix है गुजरेगा और फिर आके matrix में जाएगा यह ऐसे गुजरता है यह 1 से 2, 2 से 3, 3 से 4 करके ऐसे 10 में आके अंदर गुषता है और अगर उल्टा हो तो फिर ऐसे matrix से जाएगा जाके ऐसे उल्टा गुमेगा और ऐसे निकल जाएगा तो फिर यहाँ से हमने क्या देखा clockwise जब movement करता है H+. अगर clockwise अगर clockwise अगर move करे तो फिर C subunit तो फिर जो gamma है वो clockwise घुमेगा ठीक है यह gamma भी clockwise घुमेगा लेकिन अगर यह anti clockwise movement करे तो फिर gamma भी anti clockwise movement करेगा ठीक है तो फिर H+, जो घुज रहा है उसके help से वो gamma subunit भी rotate कर रहे है, okay, alright, अभी anti-clockwise movement of gamma, anti-clockwise movement जो होता है gamma subunit का, वो ही help करता है, c subunit में, मतलब वही मैंने लिखा है कि anti-clockwise movement करता है अगर gamma, तो फिर h plus जो होते है, help move h plus in c subunits anti-clockwise, ठीक है, c subunits में भी anti-clockwise, तो फिर h plus move करेगा, ठीक है, अभी अगर gamma clockwise rotate करें, तो ATP synthesis होती है, अगर anti-clockwise rotate करें, तो F type pump के जैसे काम करता है, ठीक है, और यहाँ पर catalysis कैसे होता है, rotational होता है, क्योंकि यहाँ पर हम देखेंगे, कि gamma जैसे rotate कर रहा है, उसके वज़े से catalysis हो रही है और catalysis करता कौन है, beta subunit, ठीक है, all right, one second, यहाँ पर मैंने diagram बना के रखा है, inter-membrane space से 3H plus आ रहा है, gamma को rotate कर रहा है, 360 degree clockwise, तो फिर ADP-PI से ATP बन रहा है, और अगर ultra हुआ तो ATP से ADP-PI बनागा, तो फिर energy के वज़े से क्या होगा, anti-clockwise movement होगा, 360 degree gamma का, और 3H plus निकल जाएगा, to inter-membrane space, यह है F-type pump, ठीक है, तो फिर rotation of gamma helps in confirmation changes of beta subunit, अभी यह जो beta subunit होता है, इसके 3 confirmation होता है, open, loose, tight, हर एक beta subunit कभी open होगा, उसके बाद वो loose confirmation में आएगा, उसके बाद tight confirmation में आएगा, open में क्या होता है, वो ATP loss करता है, और जब loss करने के बाद ADP-PI से bind करता है, जैसे ADP-PI से bind कर गया, तो वो बन गया loose, ओके, इस वाले subunit में catalysis होता है ATP से, जैसे ATP catalysis हो गया, तो फिर वो बन जाता है tight, उसके बाद फिर से open बनके ATP को छोड़ देता है, और फिर से bind करता है ADP-PI से, ओके, देफो 3 subunits of beta in 3 different confirmations, ठीक है, क्या हो रहा है फिर ADP-PI से, ADP-PI घु दुसरा है O में, और O से ही ATP निकल रहा है, तो यह मैंने बोल दिया O से L होता है, L से T होता है, T से O होता है, हर एक subunit, no rotation of beta subunit, beta subunit का actually में कोई rotation नहीं होता है, rotation होता है H plus का, जिसके वज़े से gamma subunit rotate करता है, ओके, अभी यह कितने H plus लगता है, gamma subunit को पूरा 360 degree rotate करने के लिए 3H plus लगता है, तो actually में 3H plus से 3 ATP formed होता है, क्योंकि हर एक subunit से एक एकर के ATP formed होगा, ठीक है, ओल्राइट, इसके यहाँ पर देखिए एक बार, 3H plus, each 120 degree rotation होता है, gamma का, ठीक है, तो फिर 3H plus के वज़े से 360 degree rotation होगा, gamma का, तो फिर 1 360 degree rotation के वज़े से 3H plus अंदर आएंगे, और 3H plus, मतलब 3H plus के वज़े से 360 degree rotation होता है, तो फिर 3 ATP formed होगा, क्योंकि हर एक subunit ATP formed करेगा, ठीक है, ओके, तो यह जो पात है, यहाँ पर हम लोग detail में समझ लेते हैं, क्या हो रहा है, देखिए, पहले बीटा 1 को लेते है, बीटा 1 सबसे पहले open में आया, ATP छोड़ा, ADP ल और फिर यह वापस से B1 हो जाएगा, जब ATP वो छोड़ देगा, similarly, ऐसा ही होगा B2 के साथ, जहाँ पर यह ADP PI bound है, तो फिर वो ATP बनेगा, ATP और उसके बाद वाले confirmation में ATP को छोड़ देगा, similarly, फिर B3, बीटा 3, जहाँ ATP bound है, यहाँ पर वो ATP को छोड़ेगा, ओपन होगा, फ 3H+, के वज़े से, 1 full 360 degree rotation होड़ा है, जिसके वज़े से हम 3 sub unit से, अलग-अलग करके, 3 ATP मिल रहा है हमें, ठीक है, तो इसी के साथ, हम end पर आ जाते है, ATP synthesis के, होपकि आप लोगों को lecture अच्छा लगा होगा, मिलते हैं आपसे next lecture में, thank you.